जय हिंद बच्चों, welcome back. पुनः आपका स्वागत है samadhastudy परिवार में। तो यहाँ पर मैं आज बताने वाला हूँ आपको जो मैंने कल थर्टी क्वेश्चन आपको करवाया था, जो प्रीवियस ईयर थे, जो आपने 2020 में एग्जाम दिया था, यही क्वेश्चन आपको पूछा गया था। यह जो अब मैं आपको क्वेश्चन करवा रहा हूँ, यह आपके आंसर की जो आपने लिया था, तो ये एएनएम और पीएनएसटी और नीट के एग्जामों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग को साइंस बहुत नंबर से पूछा जाता है। मैंने थर्टी क्वेश्चन करवाया था, आज मैं थर्टी क्वेश्चन कराऊंगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर दिख रहा है, इसकी कोई भी इशू नहीं है कि सर आंसर दिख रहा है। यहाँ पर आप लोग को ओनली यह इसलिए प्रोवाइड किया जा रहा है ताकि आप लोग इसके इसी पैटर्न पर आगे अपनी तैयारी करें, ना कि इसलिए क्योंकि आंसर दिख रहा है। तो यह इसलिए आपको दे रहे हैं हम लोग ताकि इसको आप लोग देखें किस तरीके से लैंग्वेज कैसी पूछा है उसने एग्जामिनर ने और किस तरीके से आपको क्वेश्चन एग्जामिनर पूछता है, इसलिए जो है हम लोग ये क्वेश्चन करवा रहे हैं। अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लगते हैं तो आप लोग जो है शेयर करें और अपना रिव्यू जरूर दें हमें कि आप लोग जो है मैंने आपको क्लासेस जो लिया है, जो लाइव क्लासेस जो भी स्टूडेंट से जुड़ा हुआ है, तो कितने जो है यहाँ पर क्वेश्चन आते हैं और कितना हमने पढ़ा है, कितना आपको बेनिफिट मिलता है, लास्ट में जरूर से बताइएगा कमेंट सेक्शन के माध्यम से, ताकि हमें भी अच्छा लग सके कि जो हम आपको पढ़ा रहे हैं बच्चों तो कितने स्टूडेंट को इसका बेनिफिट मिलता है। कल जो एक दो स्टूडेंट के कमेंट्स आए कि सर बीस आए, सर जी पंद्रह आए, बारह क्वेश्चन आए हमें, मतलब हमें अच्छा लगता है कि हाँ बंदा यहाँ से पढ़ा है, मतलब कुछ सीख रहा है। तो चलिए सेशन स्टार्ट करता हूँ आज को। आज मैं बहुत ही शानदार क्वेश्चन आपको करवाने वाला हूँ जो जो आपको एग्जाम में पूछा गया था, और इसके विद फैक्ट बताऊँगा आपको। यहाँ पर आंसर दिया है तो इसके मैं रिलेटेड फैक्ट आपको बता बताऊँगा। चलिए देखिए, पहला यहाँ पर आज का क्वेश्चन है यह, परिवर्तनशील संचालन निम्न में निम्न के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, अमीबा, हाइड्रा, यूग्लिना या फिर पैरा पैरामीशियम। तो यहाँ पर ये पूछा है कि यहाँ पर जो क्वेश्चन दिया है आपसे, यहाँ पर जो हाइड्रा है यह क्या है, बहुकोशिकीय जीव है, और अमीबा, यूग्लिना, पैरामीशियम तो यह एक कोशिकीय जीव है। यही इसका मीनिंग था, यही मतलब आपको समझना था। ओनली आपको समझना है, मतलब समझना है, उसको कमेंट सेक्शन के हमसे कमेंट भी आप लोग कर सकते हैं। तो इसमें तो हाइड्रा, तो हाइड्रा अगर आप कोई भी स्टूडेंट थोड़ा थोड़ा सा हमसे पढ़ लिया है तो इसका आंसर सही ही करता, क्योंकि सर जी एमीबा, यूग्लिना और पैरामीशियम जो है एक कोशिकीय जीव है और आपका हाइड्रा यह बहुकोशिकीय जीव है। तो यहाँ से डिफरेंट कौन था, तो आपको डिफरेंट को चूज करना था और हाइड्रा इसमें सही था। चलिए आगे बढ़ते हैं, मज़ा आएगा बच्चों, आप लोग को ध्यानपूर्वक सुनना है आपको। यहाँ पर जो भी मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ इसी के पैटर्न के अकॉर्डिंग आप लोग पढ़िएगा, और मैंने क्लासेस भी ले ले रखा है और आप लोग इसी पैटर्न पर जो क्लासेस लिया उसको भी जरूर देख लीजिएगा। वायुमंडल का वह क्षेत्र जिसमें ओजोन परत स्थित होती है कहलाता है, कौन सा कहलाता है सर जी? समताप मंडल में ही जो है आपका समताप मंडल में ही क्या होती है आपकी ओजोन परत स्थित होती है, मतलब उसके थोड़े ऊपर वाला भाग क्या होता है सर जी, समताप मंडल होता है। आपको मंडल तो यहाँ पर दे दिया सर जी, अब हमें आपको मैं पूरे मंडल के बारे में समझाता हूँ कि कौन सा मंडल कहाँ स्थित है और कितने किलोमीटर की इसकी रेंज थी। सबसे नीचे वाला भाग ये देखिए आपकी अर्थ होती है, ये आपका अर्थ है, ये आपकी अर्थ बना लिया हमने। इसके बाद यहाँ होता है क्षोभ मंडल, उसके बाद आता है आपका समताप मंडल, उसके बाद आता है आपका मध्य मंडल, उसके बाद आता है आपका क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, फिर आता है आपका आयन मंडल, फिर आपका आता है बहिर्मंडल। यह सब कुछ इतने होते हैं आपके पांच मंडल। तो देखिए यहाँ पर होती है आपकी ओजोन परत, यहाँ पर क्या होती है ओजोन परत, यही आपसे पूछा था ओजोन परत। अब यहाँ पर जो क्षोभ मंडल है, तो क्षोभ मंडल में क्या क्या होता है आपका, आंधी आती है, तूफान आता है, वर्षा होती है, यह कहाँ होती है सर जी, क्षोभ मंडल में होती है। समताप मंडल में अब क्या होता है, तो समताप मंडल में जो आपका एरोप्लेन है, आप ऊपर देखते हैं तो वो कौन सा मंडल है, समताप मंडल। क्षोभ मंडल की ऊंचाई कितनी होती है, तो यहाँ से इसकी ऊंचाई होती है आपका पृथ्वी से लेकर यहाँ से आठ से सोलह किलोमीटर की इसकी रेंज होती है, फिर सोलह से बत्तीस किलोमीटर की इसकी रेंज होती है, फिर बत्तीस किलोमीटर से साठ किलोमीटर तक इसकी रेंज होती है, फिर बहिर्मंडल, आयन मंडल। तो देखिए अब यहाँ पर जो आप लोग देख रहे हैं कौन सा सर जी, आ, यह कौन सा आ, आयन आ, आयन मंडल, हाँ आयन मंडल देख रहे हैं, या जो आपका सैटेलाइट जो लॉन्च होते हैं वो कहाँ तक जाते हैं, आयन मंडल तक। और आपने देखा होगा, कोई मूवी देखा होगा, मूवी में देखा होगा अंतरिक्ष में जो सैटेलाइट वो दिखता है आपको, वह बहिर्मंडल में होता है। कौन से मंडल में, बहिर्मंडल में। तो आशा करता हूँ आपको यह सब कुछ समझ में आ चुका होगा कि कैसे आया सर जी, क्या होता है, किस तरीके से होती है। तो आपको यह बताना है कि जो आंधी तूफान होता है क्षोभ मंडल में आती है, अगर आपसे एग्जामिनर पूछ लेगा। समताप मंडल में एरोप्लेन उड़ता है, आंधी तूफान नहीं होता, यह ध्यान रखना है, सिर्फ एरोप्लेन समताप मंडल में उड़ता है। और इसी में क्या होती है, ओजोन परिस्थिति होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब नेक्स्ट क्वेश्चन समझते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए क्या क्वेश्चन पूछा गया सर जी, फलीदार पौधे में जड़ गांठ में राइजोबियम का कार्य क्या है। जड़ गांठ में राइजोबियम का कार्य पूछा आपसे, तो नाइट्रस नाइट्रोजन को निर्धारित करना। तो इसका काम क्या था, था आपको फलीदार पौधों का नाइट्रोजन का आपका निर्धारण करना, यही था आपका क्या option number B right answer था। क्या था, option number B right answer था। अगर किसी स्टूडेंट के पास आंसर की पीडीएफ के तौर पर हो तो मुझे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड जरूर कीजिएगा, ताकि जो अदर स्टूडेंट है, जो हमारे पास तो ऐसे पाँच दस ही पीडीएफ है तो हम कलेक्ट तो कर ही रहे, बट आपका थोड़ा सपोर्ट मिल जाए तो बहुत अच्छा हो जाएगा सभी स्टूडेंट के लिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, यदि क्षेत्र ए को उसके मूल मान से दुगुना किया जाता है तो दाब क्या होगा। दाब अपने मूल मान से तीन गुना होगा, यह आपको कोई ऑप्शन दिया था। दाब अपने मूल मान से दुगुना होगा, दाब अपने मूल मान का एक गुने चार होगा, दाब अपने मूल मान का एक बटे दो होगा। तो क्या होगा सर जी, दाब अपने मूल मान का एक बटे दो होगा। और आपको बताया सर जी दाब बराबर क्या होता है, तो आपका कितना फोर्स होगा और कितने एरिया में होगा, मतलब दाब बराबर आपका फोर्स अपॉन एरिया होता है, कितना फोर्स लगा रहे और कितने एरिया में लगा रहे। तो यह इसका राइट आंसर था option number A, option number D था, मतलब वन बाई टू हो जाएगा। अपने मूल मान का कितना होगा सर जी, एक बटे दो हो जाएगा। चलिए बहुत ही बेहतर आंसर यहाँ पर दिख रहे हैं। चलिए ये देखिए बहुत ही मजेदार क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, कौन सा हीरा एक खालिस्तान है। तो हीरा क्या है सर जी, पूर्ण पदार्थ। आपका हीरे का चमकना पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, मैंने फिजिक्स वाली क्लास में समझाया आपको। तो यही था आपका पूर्ण पदार्थ, पूर्ण। देखिए यहाँ पर आप लोग डिफरेंट भी कैसे कर सकते हैं समझिएगा।
मिश्र धातु है क्या? बिल्कुल भी मिश्र धातु नहीं है हीरा। विजातीय मिश्रण है क्या? बिल्कुल भी नहीं है सर जी। सजातीय मिश्रण है क्या? नहीं है। तो क्या ये पूर्ण पदार्थ है। और आपका पता है सर जी हीरा, ग्रेफाइट और आपका फ्लोरीन क्या होता है? हीरा, ग्रेफाइट और फ्लोरीन ये क्या है सर जी? आ, कार्बन के अपर रूप है, कार्बन के अपर रूप है। ये आपको ध्यान रखना है, आपको एग्जाम में कल भी मैंने बताया था और यह क्वेश्चन पुनः यहाँ पर इस तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। देखिए यह क्वेश्चन क्या है और यह मैंने आपको बताया है एक टिड्डे के कितने पैर होते हैं। तो जो आपका आर्थ्रोपोडा है, कौन सा सर जी आर्थ्रोपोडा समूह है, आपको पता होगा जो मैंने आपको बताया था। आपका जो टिड्डा है यह आर्थ्रोपोडा, आर्थ्रोपोडा सबसे बड़ा जगत है और कौन सा आर्थ्रोपोडा सबसे बड़ा जगत है और इसमें जो है आपका तिलचट्टे आते हैं, तिलचट्टे, टिड्डे यह सब किसमें आते हैं सर जी? छह पैर होते हैं इनके और यह आर्थ्रोपोडा संघ में आते हैं। ध्यान में रखना, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में फिर पुनः पूछ सकता है आपसे। चलिए, क्योंकि इसी इसी बेस पर आपको क्वेश्चन पूछेगा, इस, इस पर ही आधारित क्वेश्चन पूछेगा, डिफरेंट क्वेश्चन पूछेगा, बट प्रीवियस ईयर के भी हमें क्वेश्चन को ध्यान रखना है। परजीवी वो जीव है जो अपना भोजन, भोजन के लिए खालिस्तान खा होते हैं, पौधे पर प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से निर्भर होते हैं, यही क्या होता है परजीवी। अब आपको पता होना चाहिए कि सर परजीवी जो है किस पर निर्भर रहते हैं, तो परजीवी आपका पौधे पर निर्भर रहते हैं। तो आपको आपने देखा होगा शाकाहारी, मांसाहारी और एक होता है आपका सर्वाहारी। तो आपका जो शाकाहारी है वह पेड़ पौधे को खाते हैं, जैसे कि आपका गाय हो गई, भैंस हो गई, ये किस में आएंगे आपका, इसमें आ जाएगा आपका। पहले क्या होगा यहाँ पर, पहले होगा आपका परजीवी, पहले होगा परजीवी जो पेड़ पौधे आते हैं परजीवी में आते हैं। उसके बाद आपका पेड़ पौधे को खाते हैं, कौन कौन खाते हैं सर जी, तो आपका गाय भैंस खाती है। मांसाहारी जो चीता शेर है यह किस में आएगा सर जी, यह आपका मांसाहारी में आएगा। और सर्वाहारी में क्या आएगा, मनुष्य आएगा। गलती मत कर देना अगर मांसाहारी में आप लोग को मनुष्य लगा, क्योंकि मनुष्य जो है सर्वाहारी में आता है, मांस भी खाता है और जो है घास भी खाता है। घास में क्या खाता है सर, जब घास ने आप तो बोला है तो घास तो गलत बोल दिया, बिल्कुल भी नहीं बोला हमने गलत। जो आपके जो आप जो हरी सब्जियां खाते यही तो घास फूस है, यही है हरी सब्जियां और यही घास फूस है। तो हम जो है सर्व सर्वाहारी भी, हम सर्वाहारी के अंतर्गत आते हैं, हम मांस भी खाते हैं और जो है घास भी खाते हैं। चलिए समझ में आपको एक होता है अपमार्जक। अपमार्जक जो मृत जीव खाते हैं, जैसे चींटी हो गया आपका, गिद्ध हो गया, गिद्ध देखा है आपने, तो गिद्ध जो है यहाँ पर मरे आदमी, मरे जो है सांप को भी खाता है और जिंदे सांप को भी खाता है, तो अपमार्जक के रूप में आएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, क्वेश्चन पूछा गया था एक क्रिस्टलीय जालक के फलक केंद्रक घन घन इकाई सेल से परमाणु की संख्या कितनी है। तो यह मैंने अभी नहीं बताया आपको, यह होती है चार। कितनी होती है, चार होती है। इसके बारे में मैं डिटेल पूर्वक आपको बताऊंगा यहाँ पर जो मैं क्लासेस लाइव लूंगा। चलिए देखिए यह क्वेश्चन देखिए, एक तरल के वाष्पीकरण का कारण क्या है, शीतलन। किसके कारण होता है सर जी, शीतलन के कारण। आपने देखा होगा अगर आप लोग पानी गर्म करते तो गंजी के ऊपर आपने पानी गर्म करने रख दिया तो गंजी के यहाँ से आप लोग तो अंगार लगाएंगे तो गंजी के ऊपर भाप बनती है, तो यह जो भाप बनती है यही आपका शीतलन है। क्या है सर जी, शीतलन। तो इसी के कारण ही होता है यह। चलिए आपको ध्यान रखना है इसे।
आगे बढ़ते हैं, वायुमंडल में ऑक्सीजन में कौन से दो रूप पाए जाते हैं? तो यह तो बिल्कुल आप लोग छाट के बना सकते हैं सर जी, जल तो बिल्कुल वायुमंडल में नहीं पाया जाता, जल तो बिल्कुल नहीं पाया जाता और ग्लूकोज भी बिल्कुल नहीं पाया जाता। आपका क्या ओजोन और ऑक्सीजन, ऑक्सीजन होती है मतलब O2 और आपका ओजोन O3, यह कहाँ पाई जाती है? वायुमंडल में। तो यही आपका सही आंसर था, कौन सा sir ji? Ozone plus oxygen. चलिए बहुत ही अच्छा होगा, यहाँ पर आप लोग ध्यानपूर्वक पढ़िएगा। चलिए आगे अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्या क्वेश्चन पूछा गया था। एक तरल के वाष्पीकरण के दौरान ऊष्मा परिवर्तित होती है सकारात्मक रूप से। जो ऊष्मा आपकी परिवर्तित होती है यह किसके रूप में होती है? सका पॉजी आपका पॉजिटिव मतलब सकारात्मक की तरह होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। ब्रेड के लिए बनाया गया आटा कुछ घंटों के बाद जो फूल जाता है इसका रीज़न क्या है? तो एक खमीर क्विंडन, एक क्विंडन की प्रक्रिया होती है कौन सी sir ji? Due to est वाली क्रिया होती है आपका खमीर क्विंडन वाली, तो उसी के कारण जो है आपका आटा। और जो देख रहे हैं आप केक लेने जाते हैं, आप लोग केक हब में, केक हब में जाते हैं और केक लेते हैं, तो यही आटा है जिसका जो है ब्रेड बनता है, जिससे केक बनाते हैं, तो आटा अपने आप फूल जाता है। तो ये किस कारण से होता है सर जी? खमीर क्विंडन, आप ध्यान रखना है। और यही इसका राइट आंसर था, खमीर क्विंडन, इसके कारण यह होता है। चलिए आगे देखते हैं, प्लेटलेट को भी कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं आज आपको शाम तक एक तो हार्ट, जो हार्ट वाला है वो टॉपिक दूंगा। ब्लड का प्यूरिफिकेशन का आता है, ब्लड कितने प्रकार का होता है और मानव शरीर में जो मानव शरीर के ब्लड के बारे में पूरी जानकारी दूंगा, क्योंकि दो से तीन क्वेश्चन मैंने ब्लड से रिलेटेड देखा है। यहाँ पर प्लेटलेट्स को भी कहा जाता है, जिसे क्या कहा जाता है आपका थ्रोम्बोसाइट कहा जाता है। क्या कहा जाता है सर जी? थ्रोम्बोसाइट। प्लेटलेट्स को थ्रोम्बोसाइट कहा जाता है। और आपका एक होता है सर जी आपका आरबीसी और एक होता है आपका डब्ल्यूबीसी। आरबीसी एक होता है, एक होता है आपका डब्ल्यूबीसी और एक होता है आपका प्लेटलेट्स। तो प्लेटलेट्स को पूछा है आपसे तो थ्रोम्बोसाइट कहते हैं, और आरबीसी पूछ लेता तो इरिथ्रोसाइट कहते हैं। किसे सर जी? इरिथ्रोसाइट। और आपका ल्यूकोसाइट, यहाँ पर इन्होंने क्या दिया सर जी? ल्यूकोसाइट। तो ल्यूकोसाइट कहते हैं डब्ल्यूबीसी को। बहुत ही इजी क्वेश्चन पूछा था, इसका तो प्लस वन नंबर आपको मिलना ही चाहिए था। ओनली आपको डिफरेंट नाम पूछा था, सब याद क्या करते हैं सर जी? आरबीसी याद करते हैं, उसके बाद आप लोग डब्ल्यूबीसी याद करते हैं, उसके बाद आप लोग प्लेटलेट्स। बट कोई स्टूडेंट यह नहीं याद करता सर जी इरिथ्रोथाई इरिथ्रोसाइट होता है, थ्रोम्बोसाइट और ल्यूकोसाइट। तो अब आप लोग गलतियाँ बिल्कुल भी नहीं करेंगे, आप लोग को ऐसे याद करना। मैं आपको बताऊंगा, डिटेल पूर्वक बताऊंगा जब आपकी क्लासेस लूंगा तो। चलिए सिर्फ आपको समझना है कि किस पैटर्न पर यह क्वेश्चन पूछा गया था। चलिए लाइको लाइकोमाइडोमोनास एक ऐसे जीव है जिसमें खालिस्तान जगत के अंतर्गत आते हैं, तो प्रोटिस्टा जगत के अंतर्गत आते हैं। आपकी कौन कौन सी जगह? मोनेरा जगत होता है, फंगी जगत होता है, एनिमिलिया जगत होता है, प्रोटो प्रोटिस्टा जगत होता है, ऐसे पास पांच जगत होते हैं। तो पांच जगत में किस जगत के अंतर्गत आता है? तो यह आता है आपका प्रोटिस्टा जगत के अंतर्गत। किसके जगत में आता है सर जी? प्रोटिस्टा जगत के अंतर्गत आता है, यह ध्यान रखना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्या क्वेश्चन पूछा गया था। थर्टी क्वेश्चन बताऊंगा आज, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना है आपको, आगामी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है।
निम्नलिखित में से कौन सी घटना ओजोन छिद्र को क्या करती है, संवर्धित करती है? देखिए पौधे द्वारा कार्बन का अवशोषण ये तो नहीं होगा, ओजोन का संकेंद्रण यह भी नहीं होगा। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा पृथ्वी के ध्रुव क्षेत्रों पर समतापीय ओजोन की कमी। तो यही था, मैंने अभी ही आपको समझाया पूरा ओजोन के बारे में। तो ओजोन समताप मंडल में ही होती है, तो यही इसका राइट आंसर होगा। आप लोग थोड़ा समझ के भी आंसर कर सकते हैं, इतना डिफिकल्ट पेपर नहीं होता आपका। चलिए डोलोमाइट, यह तो बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछा था, सूत्र मैंने आपको बताया है जो आपको अयस्क है। तो देखिए पहले तो आपको पता होना चाहिए कि डोलोमाइट किसका अयस्क है। तो एक मैग्नीशियम का अयस्क है डोलोमाइट, किसका? मैग्नीशियम का। मैग्नीशियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है, परमाणु संख्या कितनी होती है? तो यह होती है आपका बारह होती है। मैंने कल ही मैंने आपको बताया था और यहीं पर क्वेश्चन पूछा गया था। अब आपसे क्या पूछ लिया था, इसका सूत्र पूछ लिया था, तो M G C O three C A C O three. ठीक है बच्चों, देखिए अब आप लोग जो है इसे सही भी कर सकते थे, कैसे इसे सही करना था आपको इतना अगर पता रहता कि जो डोलोमाइट है किसका है सर जी, आपका मैग्नीस का एस्क है, मैग्नीशियम का एस्क है। देखिए ये तो होता नहीं क्योंकि यहाँ पर एम जी नहीं है, या ये भी नहीं होता, इस पर एम जी नहीं है। अब आपके आपके पास आते कितना, दो, दो आते हैं आपके पास ऑप्शन चूज करने के लिए, एक तो बी हो सकता था सर जी या तो डी हो सकता था। अब देखिए यहाँ पर क्या दिए, M G S O four, M G S O four होगा नहीं क्योंकि जो है अम्लराज S two S S two S O four, S two S O four अम्लराज जिसे कहते हैं, ये तो होगा नहीं। तो बचा क्या सर जी हमारे पास ऑप्शन नंबर बी। और देखिए यहाँ पर जो स्टूडेंट यह है उन्होंने भी बहुत ही सही आंसर किया था ऑप्शन नंबर बी, और यही इसका राइट आंसर था। ऐसे आपको मतलब चूज़ कर सकते हैं आप लोग, इतना टफली अपना पेपर होता नहीं है। आप लोग जैसे चार ऑप्शन में से गलत करके भी अपना ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। क्यों सर? क्योंकि यहाँ नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल भी नहीं होती, इसलिए आपको ऐसा कहा जा रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन कौन सा पूछा गया था समझते हैं। देखिए लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है? कौन सा विटामिन आवश्यक है आपका? Folic acid. कौन सा सर जी? फोलिक एसिड आवश्यक है। देखिए यहाँ पर ब्लड आरबीसी से रिलेटेड पूछा है, डब्ल्यूबीसी से रिलेटेड, तो मतलब ब्लड से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। मैं आपको पूरा डिटेल पूर्वक समझाऊंगा ब्लड से रिलेटेड। ठीक है बच्चों, जैसे कि आपका आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है, तो सर अस्थि मज्जा बोन मेरे में होता है, यह पूछा जाएगा आपसे। अगर नेक्स्ट पूछा जाएगा आपसे, आपकी मृत का होती है, मृत्यु का होती है तो प्लीहा में होती है, यह ध्यान रखना है आपको। आरबीसी ऐसा अलग अलग क्वेश्चन पूछ सकता है, इसके डिटेल पूर्वक जानकारी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। ओनली आपको ध्यान रखना है कि किस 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 टॉपिक से क्वेश्चन पूछा गया और कैसे क्वेश्चन आते हैं, और आपको समझना कैसे इन्हें। ध्रुव तारे को किस आ, को और किस नाम से जाना जाता है? उत्तरी तारा। अगर आपको ध्रुव पोल में पोलर से स्टार मिल जाए उसे ध्रुवी तारे के नाम से भी जानते हैं। सॉरी बच्चों, नॉर्थ स्टार। कौन सा सर जी? नॉर्थ स्टार के नाम से भी जाना जाता है, ये ध्यान रखना है आपको। ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है।
एक क्वेश्चन पूछा गया आपसे, कौन सा सर जी, फिर वही वाला क्वेश्चन पूछा गया था आपको, कौन से जगत वाला, जो आपके पांच जगत दिया है विटेकर ने, उसी के रिलेटेड क्वेश्चन पूछा है। आप किसी जगत में एक जीव में स्थापित करेंगे जो एक कोशिकीय यूकैरियोटिक और प्रकाश संश्लेषित। आपको पता है सर जी यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक क्या होता है, अगर नहीं होगा जिन स्टूडेंट को तो कोशिका वाला मेरा जो लेक्चर ले लिया है वो जरूर देखेगा। तो यहाँ आंसर होगा प्रोटिस्टा जगत, कवक होगा, मोनेरा होगा, प्लेंटिनी, यह सब क्या है सर जी जगत है। और यही इसमें से कौन सा जगत था सही आंसर, तो आपका प्रोटिस्टा, प्रोटिस्टा जगत इसका राइट आंसर था। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कौन सा पूछा गया था आपसे, मैग्नेट वाला। देखिए यहाँ पर ये तीसरा या चौथा क्वेश्चन है जो मैग्नेट से आया था। तो मैग्नेट वाले क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने जो टॉपिक पढ़ा है फिजिक्स में जरूर से जाकर देख लीजिएगा। एक दंड चुंबक में चुंबकीय क्षेत्र की क्षमता किसमें प्रबल होती है, तो ध्रुवों पर। किस पर, पोल्स पर। क्यों होती है सर जी, तो मैंने आपको बताया सर जी ये आपका मैग्नेट है तो ये हो गया आपका नॉर्थ पोल और ये होता है साउथ पोल। बीच में तो कुछ भी नहीं होता, सिर्फ आपका ध्रुव पर ही होता है। यही आपका एक होता है नॉर्थ ध्रुव और एक होता है आपका साउथ ध्रुव, मतलब उत्तरी ध्रुव और एक होता है आपका दक्षिणी ध्रुव। तो यही था आपका सही आंसर किस पर, ध्रुव पर। अगर आपने सही से पढ़ा होगा तो बिल्कुल सही करेंगे। और जिनने भी मेरा टॉपिक नहीं देखा है चुंबक वाला, जल्दी से जाकर देख लीजिएगा, गलती बिल्कुल भी नहीं होगी आपसे। देखिए एक यदि एक कार्बनिक यौगिक के द्रव्यमान की दृष्टि से 75% कार्बन और 25% हाइड्रोजन तो अनुभविक सूत्र होगा। इसका अनुभविक सूत्र पूछा है तो इसे हम क्या बोलेंगे, मीथेन कहेंगे, सी एच फोर। क्या होगा, मीथेन। और मीथेन कहाँ पाई जाती है, आपको दलदली क्षेत्रों में पाई जाती है। और आपको गोबर गैस में भी क्या होती है, मीथेन गैस निकलती है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कौन सा है, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था पशुपालन में आंतरिक प्रजनन किया जाता है क्योंकि यह खालिस्तान है, तो यह है समयुग, समयुग जना, जनता बढ़ता है। क्या होती है, समयुग्म जनता बढ़ती है। तो आपका क्या होगा, option number D right answer था। अगर यहाँ पर आप सभी स्टूडेंट जिन्होंने भी दे रखा था तो बिल्कुल आप अगर ऑप्शन नंबर डी किया होगा तो बिल्कुल सही होगा। देखिए आपसे फिजिक्स में मैंने यह बताया था, आपको बताया था कि आपको क्या क्या याद रखना है। जब मैंने आपको ध्वनि वाला पार्ट पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था कि ध्वनि में कुछ कुछ, देखिए मैंने वहाँ पर आपको आ, ये शायद आठ से नौ, आठ से नौ वहाँ पर ऐसे थे, जैसे कि ध्वनि की चाल, वायु की चाल, आपका स्टील की चाल, एल्यूमिनियम की चाल, सब कुछ थी। बट मैंने आपको ओनली बताया था कि यहाँ से आपको दो से चार, दो से चार ही ऐसे जो है नाम याद रखना है, जिसमें मैंने धोनी की चाल भी बताया था आपको, एक आपको सबसे ज़्यादा स्टील की चाल बताया था जो सबसे ज़्यादा होती है वो याद करना है, और दो तीन यहाँ बताया था आपको। और आशा करता हूँ आपने क्लासेस देखा होगा तो बिल्कुल इसका सही आंसर किया भी होगा। 330 मीटर पर सेकंड होती है। कितनी सर जी, हवा में ध्वनि की चाल 330 मीटर पर सेकंड होती है। और आपने जिन भी स्टूडेंट ने नहीं देखा है बच्चों तो हमारी PlayList में पूरी क्लासेस डली हुई है, वहाँ पर आप लोग देख सकते हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, रियर व्यूज दर्पण में उत्पादित छवि का आवर्धन खाली स्थान होता है, तो यह होता है लेस देन वन, मतलब एक से कम होता है। क्या होता है सर जी, एक से कम होता है। यह तो मैंने अभी दर्पण वाले क्वेश्चन में नहीं करवाया है, बट जब मैं आपको पूरा रिवीजन करवाऊंगा तो आपको बता दूंगा यह। चलिए आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता कशेरुकी की विशेषता है? किसकी कसूरी की, कशेरुकी यू की विशेषता कौन सी है? तो यह है आंतरिक कवक होते हैं। यह क्या होते हैं सर जी, यह एक आंतरिक कवक होते हैं, मतलब option number B right answer था। और यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, मतलब आपका किस टॉपिक से, आपका ब्लड वाले कशेरुकी मतलब आपका ब्लड वाला टॉपिक होगा, यह ब्लड सेल्स वाला, उसमें यह क्वेश्चन पूछा गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा पूछा था, तो आपको देखिए ये वाला क्वेश्चन बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन था और यहाँ पर एग्जामिनर ने क्या पूरे ऑप्शन गलत दिया था, मतलब इसका प्लस एक नंबर आपको मिला होगा। निम्नलिखित में से कौन सा सौर मंडल का नीला ग्रह है? तो नीला ग्रह तो सर जी पृथ्वी को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? पृथ्वी को। पर यहाँ पर क्या, यहाँ पर एग्जामिनर ने क्या दिया है, यहाँ पर अरुण दिया, बिल्कुल भी नहीं होगा, बुध भी नहीं होगा, बृहस्पति भी नहीं होगा और मंगल भी नहीं होगा। आपको पता है नीला ग्रह कहा जाता है पृथ्वी को, तो यह ध्यान रखना है। एग्जामिनर यहाँ पर यह जो भूल चुका है पृथ्वी देना, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, पृथ्वी होगा। तो आप लोग गलती भी, अभी आपको पता है सर जी बृहस्पति के सबसे ज्यादा उपग्रह है, बट अब ऐसा नहीं है, सबसे ज्यादा उपग्रह हो गए किसके, शनि के। किसके हो गए, शनि के, ये ध्यान रखना है आपको। चलिए, और पृथ्वी का एक उपग्रह है कौन सा, चंद्रमा। आपको एग्जाम में पूछता है कि पृथ्वी का एक उपग्रह कौन सा, चंद्रमा होता है, और यही है इसका राइट आंसर, जो नीला ग्रह होता है वो पृथ्वी होता है। तो यह क्या सर जी, ये क्वेश्चन बिल्कुल सही है, बट एग्जामिनर ने यहाँ पर ऑप्शन नहीं दिया आपको, इसका प्लस एक नंबर सभी स्टूडेंट को मिल चुका होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा एक कार्बनिक गैर धातु खनिज है? तो यह होगा पेट्रोल। क्या होगा, पेट्रोल जो है आपका आ, कार्बनिक गैर धातु खनिज है। माइका भी नहीं है, ग्रेफाइट भी नहीं है, कॉपर भी नहीं है। क्या है, ये सब धातु है और पेट्रोलियम सबसे खनिज गैर खनिज धातु है। तो इसका राइट आंसर सर जी होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, देखिए क्वेश्चन है फिजिक्स से, फिजिक्स के न्यूमेरिकल से क्वेश्चन है, कैसे सॉल्व करेंगे। एक भेड़िया चिल्ला चिल्लाया और उसकी ध्वनि चार सेकंड में वापस आई। भेड़िए से परावर्तित पृष्ठ की दूरी ज्ञात करें यदि ध्वनि की चाल 120 मीटर प्रति सेकंड है। तो देखिए ये आपका हो गया, ये आपका मतलब क्या होगा, प्रतिध्वनि वापस आई, मतलब ये आपका एक पॉइंट हो गया जहां पर ध्वनि गई, मतलब गई भी उतनी देर में होगी और रिटर्न भी आई है। अगर आप यहाँ से आवाज़ लगाते हैं तो जाने भी उतना ही टाइम लगेगा उसको और आने भी इतना ही टाइम लगा। समझ समझना आपको, बातें को समझना है। और इसको जाने आने में कितना टोटल समय कितना लगा सर जी, 120 मीटर पर सेकंड लगा। बिल्कुल सर जी 120 जो आंसर आया हो कैसे आया मैं आपको प्रूफ करके बता दूँ अभी। देखिए ध्वनि की यहाँ पर देखिए एक भेड़िया चिल्लाया, उसकी प्रतिध्वनि चार सेकंड बाद वापस आई, मतलब यहाँ से आप दो गए और कितना है सर जी, दो आए हैं।
दो जाने में लगा होगा, दो आने में लगा होगा, बिल्कुल जितने दो जेर से ध्वनि गई होगी जितने तेज आवाज़ से, उतनी ही तेज आवाज़ से हमें रिटर्न भी सुनाई आई। तो भेड़िया का क्या बात ज्ञात करने वाला इसने, पृष्ठीय, पृष्ठ से दूरी। तो देखिए यहाँ पर आपने पृष्ठ रखा था, यहाँ पर आपने क्या रखा था सर जी, यह पृष्ठ है और यहाँ से यहाँ वाली दूरी आपको ज्ञात करना था। तो ओनली यहाँ पर जो एक ही दूरी, एक ही समय मतलब जाने के समय को ज्ञात करना है, इसलिए मल्टीप्लाई दो का किया, इसलिए यहाँ पर कितना है। बहुत से स्टूडेंट ने चार सौ अस्सी भी किया होगा, बारह सौ अड़तालीस होता है, इनका मल्टीप्लाई किया, पर वह समझ नहीं पाए इसको फैक्ट को क्या पूछा गया था। इसमें पूछा गया था जाने, देख यहाँ पे उसने खुद ही बोल रखा है कि ये वापस आई, तो जाने में जितना टाइम लगेगा उतने ही देर में वह वापस आएगी। तो आधा टाइम तो जाने में लगा और आधा टाइम वापस आने में लगा, तो जाने में कितना समय लगा, तो यह लगा आपका दो सेकेंड। दो सेकेंड का गुना मैंने किसमें कर दिया, यहाँ पर चार में कर दिया, तो इसमें आंसर आ चुका है आपका पृष्ठ, पृष्ठ से दूरी कितनी आ गई, दो सौ चालीस आ गई। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। यह बहुत ईजी क्वेश्चन पूछा था, दृष्टिहीन व्यक्तियों का उपयोग उपयोग करके पढ़ और लिख सकते, तो आपका ब्रेल लिपि। और ब्रेल लिपि लुइस ब्रेल 4 जनवरी को लुइस ब्रेल के 4 जनवरी को आपका लुइस दिवस मतलब ब्रेल लिपि के दिवस मनाया जाता है, जिसमें लुइस जो ब्रेन लुइस है उन्होंने ब्रेल लिपि का आविष्कार किया था और यही था इसका राइट आंसर। जो दृष्टिहीन जो है उसे ब्रेल लिपि ही उससे आप लोग जो पढ़ लिख सकते हैं, यही क्वेश्चन पूछा गया। बहुत इजी क्वेश्चन है, आपने मूवियों में भी देखा होगा और अधिकतर जो है स्टूडेंट जिन्हें मूवी वगैरह देखा होगा वह बिल्कुल इन, इनका राइट आंसर सही कर पाए होंगे। तो देखिए आज का लास्ट और अंतिम क्वेश्चन है। यह क्वेश्चन क्या है, दूध में खालिस्तान प्रोटीन मौजूद होती है, मतलब आपका प्रोटीन से भी रिलेटेड क्वेश्चन है। मैंने प्रोटीन और आपका विटामिन और आपका जो भी रोग होते हैं उनका जो है मैं लेक्चर ले लूँगा अभी और आप लोग अपलोड कर दूंगा। तो होगा केसिन। क्या होगा सर जी, केसिन। आपको पता है सर जी दूध में क्या होता है, केसिन होता है, टमाटर में लाइकोपिन होता है, ऐसे सब कुछ मैंने बता रखा है, गाजर में कैरोटीन होता है, ये सब कुछ आपको बता रखा है। क्लासेस जब मैंने लिया था कोशिका वगैरह सेल्स वगैरह कहाँ से क्या होता है सब कुछ मैंने बता रखा है, सब कुछ जो है पढ़ाए हुए में से आया है। यहाँ पर जो थर्टी क्वेश्चन करवाया है, थर्टी में से पाँच से छः क्वेश्चन ही है जो आपने कभी पढ़ा नहीं होगा, बाकी सभी क्वेश्चन है मेरे पढ़ाए हुए से ही आए हैं। डीपली पढ़ना है आपको, अच्छे से पढ़ना है। अगर आपके पास अगर पीडीएफ हो यह क्वेश्चन पेपर का तो हमें जरूर से सेंड करना है। और जो आपको जो ये क्वेश्चन दिए गए हैं, अगले जो क्वेश्चन है हमारे पास और भी क्वेश्चन रखे हैं आपके कल वाली क्लास में बताऊंगा, क्योंकि इतने ही क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है और इसी पर बेस्ड दूसरे क्वेश्चन पढ़ना है। जैसे कि अभी मैं यहाँ पर प्रोटीन वाला, हार्मोन्स वाले क्वेश्चन करवाया आपको, चुंबक वाले क्वेश्चन करवाए हैं मैंने, क्लासेस देख लीजिएगा, वहाँ पर आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह से क्या होता है। तो ऐसे ही आपको पढ़ते रहना है ताकि आप लोग उसी पैटर्न पर पढ़े कि जिस पैटर्न पर आपसे एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है। नीट की एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है आपका, आपका पीएटी के एग्जाम के लिए, आपका वेटनरी, सभी जो एमपीबी द्वारा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा एग्जाम कराई जाती है, उनके लिए सभी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह। तो आशा करता हूँ आज का सेशन, आज की क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो लाइक की बटन वहाँ पर दिख रही है आपको, उसे लाइक जरूर कीजिएगा और अपने जो दोस्त हैं, अपने मित्र हैं, उनको शेयर जरूर कीजिएगा ताकि इसका लाभ सभी विद्यार्थी ले सके और सभी स्टूडेंट जो है अपना सिलेक्शन श्योरली कर सके। जय हिंद, जय भारत।